स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम स्टडी करने जा रहे हैं यूनिट सेल्स के बारे में। पर यूनिट सेल्स को स्टडी करने से पहले आपने जो मैंने पहले पीछे भी बताया था कि यूनिट सेल क्या होता है, तो मैंने आपको कहा था कि जो सबसे छोटा पार्ट होता है क्रिस्टल लैटिस का, जिसको बार बार रिपीट करने से पूरा क्रिस्टल बन गया, पूरे क्रिस्टल का स्ट्रक्चर बन गया, उसको हम कहते हैं यूनिट सेल। और इसमें मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था ब्रिक का, कि जैसे आपके रूम की जो वॉल है या पूरा घर भी बोल दो कि पूरा घर को अगर आप एक पूरा क्रिस्टल स्ट्रक्चर बना मान लो, तो उसका उसका अब क्रिस्टल स्ट्रक्चर में सबसे छोटा पार्ट कौन सा पूछे, अगर कोई पूछे कि बताओ किस कौन सा सबसे छोटा पार्ट है जिसको रिपीट करने से, बार बार रिपीट करने से ये सारी चीज़ तैयार हुई, तो आप ब्रिक को यूनिट सेल कह सकते हो, एक ब्रिक को। तो ब्रिक की शेप कैसी होती है, क्यूब शेप या क्यूबॉइड, या उसको क्यूबॉइड शेप बोल दो। तो सेम उसी तरह से आपने ये जो यूनिट सेल जो अब मैं स्टडी करने जा रहा हूँ, इनकी जो शेप है वो माइंड में क्या लेकर चलनी है, क्यूब की। और सबसे आसान तरीका जो समझने का होगा वो ये होगा कि अपने माइंड में आप जिस रूम को लेना, रूम अपने कमरे में जहाँ पे बैठे हो उस रूम को आप देखना और उस रूम को इमेजिन करके ही आपको ये सारी चीज़ें समझ आएंगी, देखना। तो चलिए इसमें मैं फर्स्ट डिस्कस करता हूँ primitive and centred unit cell, इसकी बात हो रही है। तो प्रिमिटिव या सेंटर्ड यूनिट सेल्स जो होते हैं, आ, सबसे पहले तो इनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। Unit cells can be broadly divided into two categories, primitive and centred unit cells. तो पहले तो ये प्रिमिटिव किसको कहते हैं, प्रिमिटिव का दूसरा नाम होता है simple centred cubic unit cell. जो प्रिमिटिव है ये आ गया प्रिमिटिव यूनिट सेल, और simple centred cubic unit cell, इसको सिंबल जो है ये एस सी सी ऐसे भी लिख देते हैं, सिंपल सेंटर्ड क्यूबिक, ये सिंपल हो गया, ये सेंटर्ड हो गया और ये क्यूबिक हो गया, तो simple centred cubic unit cell. अच्छा, अब ये जो एस सी सी है, जैसे ये किसको कहना है, simple centred cubic unit cell को। तो इसमें क्या होता है, इसमें पार्टिकल्स जो हैं वो सिर्फ कॉर्नर्स पे प्रेजेंट होते हैं। तो अब आप अपने रूम को ध्यान से देखो और रूम में जितने कॉर्नर्स हैं उन कॉर्नर्स को काउंट कर लो बेटा, कितने कॉर्नर्स हैं, तो कितने होने चाहिए, एट होनेंगे, एट होंगे बेटा कॉर्नर्स। कैसे, चार बेटा नीचे हो गए, चार ऊपर हो गए छत पे, तो कॉर्नर्स कितने होंगे, एट। तो इसलिए प्रिमिटिव यूनिट सेल या simple centred cubic unit cell ये जो बात हो रही है, तो इसमें क्या होगा, इसमें कहता पार्टिकल्स जो हैं वो सिर्फ कॉर्नर ऑफ यूनिट सेल्स पे प्रेजेंट होंगे। और आपको ये ध्यान रखना है कॉर्नर्स होते कितने हैं, एट कॉर्नर्स होते हैं। ये चाहे आप ना अपने यहाँ पे नोट्स में यहाँ पे ब्रैकेट में करके लिख भी लेना कि कितने कॉर्नर्स होंगे, एट कॉर्नर होते हैं यूनिट सेल में। तो ये चीज़ इस तरह से। अच्छा, नेक्स्ट आ गए अब सेंटर्ड यूनिट सेल्स आ गए।
तो प्रिमिटिव और सेंटर्ड यूनिट सेल में मेन फ़र्क क्या है? देखो मेन फ़र्क ये है कि जो ये जो प्रिमिटिव यूनिट सेल था ना, या सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल जो है, इसमें तो पार्टिकल सिर्फ कॉर्नर कॉर्नर पे प्रेजेंट होंगे। लेकिन ये जो दूसरा आप पढ़ने जा रहे हो ना सेंटर्ड यूनिट सेल, इसमें क्या होगा, पार्टिकल्स कॉर्नर पे तो हैं ही हैं, वो फिक्स हैं, कॉर्नर पे तो होने ही हैं, उसके अलावा भी कुछ पोजीशंस पे होंगे। तो अगर कॉर्नर्स के अलावा कुछ और पोजीशन पे भी पार्टिकल आ जाए तो उसको हम कह देते हैं सेंटर्ड यूनिट सेल। जैसे देखो, तो पहले तो ये डेफिनेशन देख लेते हैं। <clears throat> देखिए इसने कहा centred unit cell, when a unit cell contain one or more constituent particles present at position other than other than corners, यानी यूनिट सेल में जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं वो कॉर्नर्स के अलावा जो पोजीशंस हैं वहाँ पे प्रेजेंट हो, in addition to those at corners, यानी in addition to those at corners का मतलब साथ में ही कॉर्नर्स में भी होने चाहिए, लेकिन कॉर्नर्स के अलावा कुछ और पोजीशन जो है वहाँ पे भी होने चाहिए। तो अगर ऐसा होता है, यानी कॉर्नर्स पे तो हैं ही हैं, साथ में कुछ और पोजीशंस पे भी होते हैं, तो उनको हम ना दे, नाम देंगे सेंटर्ड यूनिट सेल्स। अब ये जो सेंटर्ड यूनिट सेल्स हैं ये भी कई टाइप के हैं, जिसमें देखिए सबसे फर्स्ट जो हमारे पास डिस्कस करने जा रहे हैं वो आ गया बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल। इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखा है, बी सी सी। बी से बॉडी आ गया, सी से सेंटर्ड आ गया, और अगला जो सी है इसे क्यूबिक आ गया, क्यूबिक यूनिट सेल, ऐसे हो जाता है body centred cubic unit cell ऐसे। तो देखो इसको समझना है ना, तो एक बार अपने बेटा रूम को देखो फिर से ध्यान से, और फिर से मैं वही कहता हूँ, बीसीसी में क्या होगा, यानी body centred cubic unit cell में क्या होगा कि पार्टिकल्स एक तो कॉर्नर्स पे आ गए। अब अपने रूम को ध्यान से देख लो कितने कॉर्नर्स हैं, मैंने अभी अभी भी बताया था एट कॉर्नर्स हैं, चार नीचे हो गए बेटा और चार ऊपर हो गए। तो एक तो पार्टिकल्स आ गए सभी कॉर्नर्स पे, यानी आठ पार्टिकल कॉर्नर्स पे आ गए। और अब इस रूम का बिल्कुल सेंटर आपने सोचना है, दिमाग में सोचो पूरे रूम का सेंटर, तो पूरे रूम का सेंटर कहाँ पे आएगा, बिल्कुल रूम के बीच में आएगा, हवा में आएगा ना, बीच वाली जगह पे बेटा। तो अगर एक पार्टिकल जो है वो बॉडी के सेंटर पे भी आ जाए तो फिर ये बन जाता है BCC, body centred cubic unit cell. मैं फिर से समझाता हूँ, और साथ में देखो ये भी सुनो, किसी भी ऑब्जेक्ट का सेंटर ढूंढना हो तो सेंटर तो दो नहीं ना हो सकते किसी चीज़ के, हर एक चीज़ का सेंटर तो एक ही होता है बेटा। तो इसीलिए बीसीसी में क्या होता है, ये body centred cubic unit cell में क्या होता है कि एक तो पार्टिकल्स कॉर्नर पे होंगे सारे। अब कॉर्नर्स मतलब आठ कॉर्नर हैं, चार नीचे चार ऊपर छत की तरफ देखो तो अब कॉर्नर्स पे आगे पार्टिकल, और एक पार्टिकल कहाँ होगा, बॉडी के सेंटर पे होगा। तो क्योंकि पार्टिकल होगा बॉडी के सेंटर पे, तो टोटल पार्टिकल हो जाएँगे बीसीसी में कितने, नाइन, जिसमें से आठ कॉर्नर पे और एक बॉडी के सेंटर पे। बॉडी मतलब आपका जो कमरा है ना बेटा, उस कमरे के सेंटर पोजीशन पे, जो कमरे के बीच जैसे हवा में आएगा ना, छत पे जाएगा ना बिल्कुल नीचे फ्लोर पे आ जाएगा, वो बीच की जगह पे होगा।
पूरे कमरे का सेंटर, तो एक पार्टिकल वहाँ पे होगा, तो उसको मैं कह देंगे हम body centred cubic unit cell. अच्छा नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या आ गया, नेक्स्ट आ गया हमारे पास F C C. F C C का मतलब हो गया face centred cubic unit cell. इसका सिंबल लिख लेना, सिंबल होगा एफ सी सी, ये सिंबल लिख लेना है आपने। अच्छा, face centred cubic unit cell में क्या होगा, फेसेस की बात आएगी अब यहाँ पे। तो पहले तो मैं फेसेस बता देता हूँ आपको, फेसेस कितने होते हैं। तो फिर से सिंपल है बेटा, आप अपने कमरे में जहाँ बैठे हो ना, उस कमरे में, हाँ ये चीज़ है, आपका कमरा जो है, और नॉर्मली तो वैसे ही होता है, बीच में किसी का अगर अलग हो तो वो मैं नहीं कह सकता, तो लेकिन नॉर्मली कमरा जो होता है, एक कमरे में कितनी दीवारें होती हैं, चार ही दीवारें होती हैं। और जो जनरली जो हम रूम बनाते हैं अपने, वो रेक्टेंगल शेप में उसी तरह से बनाते हैं। तो मैं उसी वे में बात कर रहा हूँ, ये जो मैं चीज़ आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब किसी ने अपने घर का कमरा सर्कल शेप में बना लिया हो, उसके लिए फिर वो वहाँ से उठ जाए और वो जो उस रेक्टेंगल शेप में आपका घर का कमरा है उसमें आके बैठे, तब ये समझ आएगी आपको बात। तो देखो, face centred cubic unit cell में मैं फेसेस की बात समझाता हूँ पहले। तो आप अपने कमरे में ना फेसेस गिनो। अब फेसेस मतलब ये जो दीवारें होती है बेटा, उन दीवारों को गिनो, कितनी दीवारें हैं आपके मतलब रूम में। तो चार तो दीवारें हो गई जो आपको आमने सामने दिख रही होंगी, ठीक है, और दो और आ गई बेटा। दो कौन सी गिनेंगे हम साथ में, एक तो छत गिनेंगे और एक नीचे फ्लोर गिनेंगे। तो ये फेसेस है, ये पूरे कमरे के आपके फेसेस है। तो कितने फेसेस हुए, छः हुए बेटा। मैं फिर रिपीट करता हूँ, आपके रूम में चार तो दीवारें हो गई बेटा, जहाँ जिस डोर डोर के साथ जो टच होती हैं वो चार तो वो दीवारें हो गई, और दो और हैं, दो कौन, एक तो एक तो आ गई छत बेटा और एक नीचे फ्लोर आ गया। तो इस तरह से फेसेस कितने हो गए, छः हो गए। तो अब face centred cubic unit cell में पार्टिकल्स कहाँ होते हैं, कॉर्नर पे तो होंगे ही। फिर से कॉर्नर कितने होते हैं, आठ, और साथ में पार्टिकल कहाँ पे आ जाएंगे, हर फेस के सेंटर पे आ जाएगा। यानी मैं आपके रूम के हिसाब से बताऊं तो उसका कहने का मतलब है पार्टिकल जो है, एक आठ पार्टिकल तो कॉर्नर पे आ गए, और उसके अलावा एक एक पार्टिकल जो है हर फेस के सेंटर पे आ गया। यानी हर एक दीवार, जो चार दीवारें हैं, एक छत और एक नीचे फ्लोर, हर दीवार के सेंटर पे बीच में होगा एक एक पार्टिकल। तो टोटल पार्टिकल कितने हो जाएंगे, आठ कॉर्नर्स पे हो गए और छः फेसेस हैं, तो छः फेसेस के सेंटर पे आ जाएंगे। तो एट और सिक्स कितने हो जाएंगे बेटा, फोर्टीन। तो इस तरह से फोर्टीन पार्टिकल्स बनेंगे। पर इसमें भी एक चीज़ ये नोट कर लेना, यहाँ पे लिख लेना साइड में, फेस कितने होते हैं, सिक्स होते हैं। ऊपर बताया था कॉर्नर्स कितने होते हैं, एट होते हैं। तो ऐसे ये फेस सेंटर्ड यूनिट सेल बन जाएगा।
नेक्स्ट आ गया बेटा end centred unit cell. End centred unit cell जो है ये भी फेसेस से ही समझ आ जाता है। अब जैसे मैंने अभी अभी आपको समझाया कि फेस कितने हैं बेटा, सिक्स हैं। तो एंड सेंटर्ड यूनिट सेल में क्या होता है कि पार्टिकल्स कॉर्नर पे तो हैं ही हैं, कॉर्नर वाले तो रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है, लेकिन इसके अलावा जो है दो और पार्टिकल हैं। वो दो पार्टिकल कहाँ होंगे? वो दो पार्टिकल होंगे किन्हीं भी दो अपोजिट फेसेस पे, दो अपोजिट फेसेस पे। बाकी फेसेस कितने? छः, छः के छः पे नहीं होंगे, सिर्फ दो पे होंगे। दो पे होंगे तो चार पे नहीं होंगे, इसका मतलब फेसेस छः हैं बेटा। और दो किन पे होंगे? अपोजिट पे होंगे। अपोजिट कहने का मतलब ये हो गया कि अगर एक आपने छत पे लगा दी ना, छत के सेंटर पे लगा दिया ना पार्टिकल, तो दूसरा पार्टिकल फ्लोर पे आएगा, साथ वाली दीवार पे नहीं लगा देना है। तो एंड सेंटर्ड यूनिट सेल, फिर से ध्यान सुनो, पार्टिकल कहाँ होंगे? कॉर्नर्स पे होंगे। तो आठ पार्टिकल को तो कॉर्नर पे आ गए, और दो पार्टिकल और होंगे। वो दो पार्टिकल कहाँ होंगे? किन्हीं भी दो अपोजिट फेसेस के सेंटर पे, दो अपोजिट फेसेस के सेंटर पे, यानी एक छत को, छत के सेंटर पे आ गया तो दूसरा नीचे फ्लोर के सेंटर पे आएगा, तो उसको हम कहेंगे एंड सेंटर्ड यूनिट सेल। तो ये चीज़ है बेटा इसमें। अच्छा, इसके बाद ये एक टेबल है, ये टेबल से ना क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन भी मैं बताता हूँ, पर पहले ना इस टेबल को समझते चलना कैसे कैसे है। इस टेबल में सबसे पहले तो आपने इधर वाली लाइन देखनी है, ये वाली चीज़ बताने लगा हूँ मैं, तो आपने इस पर ध्यान देना है। इसको लर्न करने का तरीका क्या है, देखो ये लर्न करने का जो तरीका है ना वो इधर इस साइड में ये लिखा हुआ है, तो आपने ये और ये, ये दोनों एक बार ध्यान से देखना, मैं बोलता चलता हूँ। देखो सबसे पहले तो आपने याद रखना है सी, फिर टी, फिर ओ, फिर माई क्लिनिक, फिर ट्राई क्लिनिक, राइट हैंड, ये वर्ड याद करने हैं। इससे आपको C T O, miclinic, triclinic, right hand, ये चीज़ याद कर लेनी है। सी से क्यूबिक, टी से टेट्रागोनल, ओ से ऑर्थोरोम्बिक, माई क्लिनिक का मतलब होगा मोनोक्लिनिक, ट्राई क्लिनिक ट्राई क्लिनिक ही रहेगा, राइट से आर से, आर से रोम्बोहेड्रल हो जाएगा। अच्छा, रोम्बोहेड्रल का ही दूसरा नाम अब वो आपने याद रखना है ट्राइगोनल होगा। वो कैसे? राइट से याद करना कि एक, एक नाम तो आर से बना देना, ये वाले आर से, आर से कौन सा रोम्बोहेड्रल, और एक R I G H T last के टी से ट्राइगोनल। तो मतलब ये राइट से जो रोम्बोहेड्रल बनाओगे इसके दो नाम हो जाएंगे, एक are for rhombohedral और एक लास्ट के वर्ड से टी फॉर ट्राइगोनल, और लास्ट हैंड है, हैंड के एच से हेक्सागोनल। तो सबसे पहले तो ये याद कर लेना, मैं फिर बता देता हूँ कैसे कैसे ये आएगा। इस तरह से हमारे पास सी, सी से क्यूबिक, टी, टी से टेट्रागोनल, और फिर आ जाएगा ओ, ओ से ऑर्थोरोम्बिक, माइक्लिनिक, माइक्लिनिक से मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक ही रहेगा। और लास्ट क्या है, राइट हैंड। राइट हैंड में मैंने अभी अभी आपको एक बात समझाई कि राइट के दो वर्ड निकलेंगे, एक तो पहला आर से रोम्बोहेड्रल और लास्ट के टी से ट्राइगोनल, और हैंड से, हैंड के एच से आ गया हेक्सागोनल, तो ये है। और फिर आ जाओ इधर नेक्स्ट हमारे पास, इसको लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, ये जो पॉसिबल वेरिएशंस वाला है ये क्रॉस किया हुआ है, ये टिक वाली चीज़ें याद करनी है बस। तो सबसे पहले आपने एक्सियल लेंथ्स बतानी है या डिस्टेंसेस बोल सकते हैं इसको, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ये एक्सियल लेंथ्स या एक्सियल डिस्टेंसेस है ये। अब ये क्या है पता है, ये आपका रूम जो मैं बात कर रहा हूँ ना, उसके रूम की ही लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आ गई, और ये एंगल्स आ गए। एंगल्स मतलब आपके रूम की जो दो कॉर्नर्स हैं ना, कोई एक कॉर्नर देखो, मैंने पहले भी समझाया था, एक कॉर्नर देखो जहाँ से एक तो छत की तरफ चली जाएगी ना लाइन, कॉर्नर वाली एज जिसको कहते हैं वो, एक तो चली गई छत को, और एक चली जाएगी बाकी दो कॉर्नर जो हैं कमरे के, तो उनको चली जाएगी एक एक लाइन। तो वो जो तीन लाइनें बन गई ना, उनको आप बेटा X axis, Y axis, Z axis भी मान सकते हो, क्योंकि तीनों पे एंगल अगर आप ध्यान दो तो 90 डिग्री का एंगल होगा लगभग। तो वो जो तीन एंगल, तीन एजेस बन गई, उनके बीच के एंगल कोई बात की जा रही है ये एक्सियल एंगल में। तो अब इसमें देखो सबसे फर्स्ट क्या आ गया, क्यूबिक आ गया। अब ये क्यूबिक जो है, क्यूबिक में क्या होगा, A equal to B equal to C. Cubic में क्या आएगा, A equal to B equal to C. इसको ऐसे भी लिख सकते हो बेटा, A equal to B equal to C. जरूरी नहीं जैसे ये लिखा हुआ ऐसे ही लिखना है, बल्कि इस तरह से ही लिखना चाहिए। तो अगर स्पेस हो तो ऐसे ठीक कर लेना इसको। अच्छा, फिर आ गया, फिर क्या करना है, देखो आपने एक्सियल लेंथ याद करने का तरीका क्या है, पहले सारे बराबर कर दिए, A equal to B equal to C, फिर एक काटना है आपने, एक काटना है तो देखो मतलब A equal to B not equal to C. अब ये एक कट गया, इसके अगले में दोनों काट देने हैं, देखो ऑर्थोरोम्बिक आ गया, ए दोनों काट दिए, A not equal to B और नॉट इक्वल टू सी। इसको ऐसे लिखना बेटा, A not equal to B और नॉट इक्वल टू सी, ये आ गया। अच्छा, फिर जब आपका ये एक बार सारा कट जाएगा ना, यानी A not equal to B और B not equal to C, तो इसको दो बार और लिखना है, तो दो बार और लिख दो, ये देखो एक ये आ गया A not equal to B not equal to C, और एक बार फिर से लिख दो, देखो A not equal to B not equal to C. अच्छा, जब दो बार नॉट इक्वल नॉट इक्वल वाला लिख दिया तो अब दोबारा शुरू से, पहले से शुरू कर देना। पहले से मतलब पहले सारे बराबर कर दो, ये देखो A equal to B, B equal to C, इसको ऐसे लिखना, मैं बार बार कह रहा हूँ बेटा, equal to B, B equal to C. और अगले में क्या करना है, एक काट देना है, यानी A equal to B not equal to C. फिर से बताता हूँ, देखो सबसे पहले शुरू से बताता हूँ एक बार, ये देखिए, सबसे पहले ये याद कर लेना है, C T O miclinic triclinic right hand, C से क्यूबिक, टी से टेट्रागोनल, ओ से ऑर्थोरोम्बिक, माइक्लिनिक मोनोक्लिनिक है बेसिकली, ट्राइक्लिनिक ट्राइक्लिनिक ही रहेगा, राइट आर से रोम्बोहेड्रल आ गया और एच से हेक्सागोनल आ गया। अच्छा, इसके बाद आ जाओ यहाँ पे एक्सियल डिस्टेंसेस पे। तो पहले क्या है, पहले मैंने क्या बताया, देखो मैं लिख कर भी बताता हूँ। सबसे पहले यानी क्यूबिक वाले में आएगा A equal to B equal to C, ये। इसके बाद आपने एक काट देना है, यानी ये यहाँ से काट देना है आपने। तो दूसरे पे देखो क्या हो गया, ए इक्वल टू बी, ये इसमें टेट्रागोनल वाले में देखो, टेट्रागोनल वाले में क्या हो गया, A equal to B not equal to C. और फिर क्या करना है, फिर दोनों काट देने हैं उसके अगले वाले में, यानी ये देखो ऑर्थोरोम्बिक में, ऑर्थोरोम्बिक में ये सारे कट गया, यानी A not equal to B भी हो गया और not equal to सी भी हो गया। और फिर मैंने क्या कहा आपको, इसके बाद जब ये सारा कट जाए ना तो इसको दो बार और लिखो, यानी अगले दो में सेम यही उतार दो। तो यही उतार देते हैं, ये देखो A equal to B not equal to C, और उसके अगले में भी देखो A equal to B not equal to C. और फिर जब ये दो बार लिख दिया ना not equal वाला सारा, तो दोबारा शुरू से स्टार्ट कर देना है। शुरू से मतलब पहले A equal to B equal to C, फिर एक काट देना। जैसे ये देखो ये आ गया, देखो A equal to B equal to C आ गया, और उसके अगले में एक काट देना है, यानी A equal to B but not equal to C, ऐसे। तो ये आ गए डिस्टेंसेस। अब मैं बात करता हूँ एंगल्स की। देखो एंगल्स का सिंपल है, पहले तीन तो बड़े आसान है बेटा। पहले तीन क्या करने हैं आपने, बस ये याद कर लेना है, alpha equal to beta equal to gamma equal to ninety degree, ये याद कर लो आप। Alpha equal to beta, beta equal to gamma equal to ninety degree, ये फिक्स है आपका। ये पहले तीन में सेम यही लिख देना है आपने। और ये लिखना भी बेटा इसी तरह से लिखो, ये जो कॉपी में इसने ऐसे बच्चे ने ऐसे करके लिखे ना, एस के बजाय ऐसे ही लिखना है जैसे मैंने बताया। चाहे तो अगर रब हो, इसको काट के लिख सकते हो देख लेना, अदरवाइज दोबारा बना लेना टेबल। और तो पहले तीन तो ये सेम आ जाएंगे, ये देखो ये पहले में भी alpha beta gamma equal to ninety, और दूसरे में भी देखो alpha beta gamma equal to ninety, तीसरे में भी देखो ये alpha beta equal to gamma equal to ninety आ गया, और फोर्थ में देखो, फोर्थ में भी आ गया हमारे पास। आ, फोर्थ में क्या होगा अब, हाँ फोर्थ में क्या होगा, पहले तीन तो alpha equal to beta equal to gamma equal to ninety करने हैं। फोर्थ में क्या करना है, alpha equal to gamma equal to ninety तो करना है, पर beta not equal to ninety करना है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। फिर ट्राई क्लिनिक, अच्छा ट्राई क्लिनिक में ना एक बात याद कर लेनी है, क्या कि ट्राई क्लिनिक सबसे ज़्यादा अनसिमेट्रिकल सिस्टम है। क्या कहा मैंने, मैंने कहा ट्राई क्लिनिक सबसे ज़्यादा अनसिमेट्रिकल सिस्टम है। सिमेट्री का मतलब होता है एक जैसा, अनसिमेट्री का मतलब होता है बिल्कुल अलग अलग। तो इसीलिए ट्राई क्लिनिक में आपने क्या करना है कि सब कुछ काट देना है, मतलब कुछ भी सेम नहीं है, यानी alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to ninety, ये ट्राई क्लिनिक में आ गया।
और फिर रोम्बोहेड्रल या ट्राइगोनल पे आ जाओ। तो इसमें क्या करना है, alpha equal to beta equal to gamma not equal to 90। और लास्ट जो हेक्सागोनल होगा इसमें होगा alpha equal to beta equal to 90 और गामा इक्वल टू 120। तो एंगल्स वाले में जो है वो लास्ट के कुछ याद करने हैं। लेंथ्स का तो सिंपल सिस्टम बन जाता है, पहले तीनों इक्वल, फिर एक काट दो, फिर सारा कट जाएगा। जब सारा कट जाएगा तो दो बार फिर उसको सेम लिखो और फिर शुरू से लिखना शुरू कर दो, यानी पहला इक्वल फिर एक कट जाएगा। एंगल्स में भी पहले तीन याद हो जाएंगे आपको। पहले तीन में क्या बताया, इसमें ये, ये सेम चलेगा। पहले तीन में alpha equal to beta equal to gamma equal to 90, ये तीनों में सेम आ जाएगा। ये देखो, हाँ फोर्थ पे जब पहुंचोगे तो ये आपने याद करना है बेटा आपको कि अल्फ़ा और गामा तो 90 है पर बीटा not equal to 90। और फिर ट्राइक्लिनिक भी आपको याद हो जाएगा। ये चीज़ याद कर लेना जो मैंने कहा कि ट्राइक्लिनिक सबसे ज़्यादा अनसिमेट्रिकल है। अनसिमेट्रिकल मतलब कुछ भी इक्वल नहीं है, तो कुछ भी इक्वल नहीं है तो फिर सारी काट के लिख देना, alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to 90। और फिर ट्राइगोनल होगा, ट्राइगोनल में सारे इक्वल तो होंगे, यानी alpha equal to beta equal to gamma तो होगा पर 90 डिग्री नहीं होगा। और लास्ट का हेक्सागोनल का याद करना है, अल्फा और बीटा 90 होंगे पर गामा जो है वो 120 होगा। ये है। और इसके एग्जाम्पल्स पे आ जाओ। एग्जाम्पल्स क्यूबिक में आ गया NaCl, एक एक एग्जाम्पल याद कर लेना। क्यूबिक में आ गया NaCl, tetragonal में आ गया वाइट टिन, टी से टेट्रागोनल, टी से टिन, ऐसे याद रख लेना, या टी आई ओ टू भी रख सकते हो याद। अच्छा, ऑर्थोरोम्बिक में देखो नाम क्या है, ऑर्थोरोम्बिक, तो रोम्बिक से याद कर लेना, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा रोम्बिक सल्फर ऐसे। मोनोक्लिनिक, मोनोक्लिनिक में भी सेम है, या ऐसे याद हो जाएगा। नाम क्या है मोनोक्लिनिक, तो एग्जाम्पल हो जाएगा मोनोक्लिनिक सल्फर। फिर ट्राइक्लिनिक है, ट्राइक्लिनिक में एग्जाम्पल याद कर लेना आप, एक एक एग्जाम्पल याद करना, ये वाला याद कर लेना, C U S O four dot five H two O, या बोरिक एसिड भी रख सकते हो याद। अच्छा, फिर आ गया रोम्बोहेड्रल। रोम्बोहेड्रल में आपका एग्जाम्पल आ जाएगा सी ए सी ओ थ्री या एच जी एस, दोनों में से कोई एक एग्जाम्पल याद कर लेना, सी ए सी ओ थ्री या H G C, H G S. और हेक्सागोनल में ग्रेफाइट भी आ गया, जेड एन ओ भी आ गया, सी डी एस, कोई एक एग्जाम्पल याद कर लेना है। अच्छा, नीचे देखो मैंने स्टार बना के कुछ लिखवाया हुआ है कि cubic cell is most symmetrical, तो क्यूबिक सबसे ज़्यादा सिमेट्रिकल है। सिमेट्रिकल मतलब एक जैसा, तो क्यों है एक जैसा या क्यों है सिमेट्रिकल, वो इसलिए है क्योंकि सब कुछ एक जैसा है। एक जैसा मतलब बराबर है, ये देखो ए बी और सी बराबर है, एंगल अल्फा बीटा गामा सब बराबर है 90 डिग्री के, इसलिए ये सबसे ज़्यादा सिमेट्रिकल है। और फिर मैंने स्टार बना के लिखवाया कि ट्राइक्लिनिक, ये देखिए, इज़ मोस्ट अनसिमेट्रिकल, ये मैंने ऊपर भी समझाया। मोस्ट अनसिमेट्रिकल का मतलब क्या होगा, सिमेट्री का मतलब होता है एक जैसा, अनसिमेट्री का मतलब होगा एक जैसा नहीं होना। तो इसीलिए ये देखो ट्राइक्लिनिक में ये देखो कुछ भी इक्वल नहीं है ना, ए एक ए Not equal to B not equal to C, कुछ भी इक्वल नहीं हुआ। और एंगल भी alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to 90, तो एंगल भी सेम नहीं है। तो ये चीज़ है बेटा। तो इस टेबल को एक बार ना कॉपी में खुद बनाकर देखना है, जैसे मैंने सिखाया कि पहले C T O my clinic triclinic right hand लिख लो, फिर उनकी फुल फॉर्म लिख लो, फिर लेंथ बनाओ, जैसे पहले A equal to B equal to C, फिर एक काट दो, फिर सारे काट दो, फिर दो बार जब कट जाए सारा तो दो बार उसको लिखो, फिर तीसरी बार फिर उसके आगे जो है शुरू से लिखना शुरू कर दो, और ऐसे ही एंगल में जैसे सिखाया, फिर एक एक एग्जांपल। इसको खुद टेबल को एक दो बार बना के देखो, एक बार कुछ भूलोगे तो अगली बार फिर से पढ़ के फिर से बनाओ, तो ऐसे दो तीन बार करोगे तो आपको ये टेबल याद हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको करिए बेटा।